किसको CA नहीं करना चाहिए? मतलब कि आ, सब लोग CA करें ज़रूरी नहीं है, सब लोग कर सके ये भी ज़रूरी नहीं है। हर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अगर आप नहीं कर सकते तो आपको CA नहीं अटेम्प्ट करना चाहिए। पहली चीज़, अगर आपको Maths नहीं पसंद, Maths मतलब counting, कैलकुलेशंस, आपको नंबर्स नहीं पसंद है, figures नहीं पसंद है, उनके साथ काम करना नहीं पसंद है, तो आपको CA नहीं करना चाहिए। चाहे accounts हो, Costing हो, Financial Management हो, सब में आपको कहीं ना कहीं figures और नंबर्स के साथ खेलना पड़ता है। सेकेंडली, जो लोग लॉन्ग आवर्स के लिए नहीं बैठ सकते, लॉन्ग आवर्स के लिए पढ़ाई नहीं कर सकते, तो आपको उस समय भी CA नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि CA में आपको पढ़ना पड़ेगा, वो भी लॉन्गर आवर्स के लिए पढ़ना है, college में मैनेज करना है, ऑफिस मैनेज करना है और साथ में Coaching भी मैनेज करनी है। थर्डली, अगर आप ये सोचें कि CA बनने के बाद मैं कुछ नहीं पढ़ूंगा तो भी आप गलत हैं, क्योंकि CA बनने के बाद आपको ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि CA में regularly अपडेशंस होते हैं। इसलिए guys and girls, those who are ready to learn, those who are ready to read, those who are ready to count, those who are ready to play with figures, those who are ready to work hard, only those people can do CA.